हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम इस प्रिंटर को इंस्टॉल करने वाले हैं, जो कि ये मॉडल है एल एक सौ अस्सी पचास। तो चलिए इसको इंस्टॉल करते हैं। तो ये सिक्स कलर वाला प्रिंटर है, इसमें पावर केबल आती है ओनली, और ये पूरा प्रिंटर आता है और सिक्स कलर आते हैं। ठीक है, तो आपको टैप को सभी सभी टैप को निकाल लेना है एक एक करके। ये जो नीले नीले टैप है ना, इन सभी को निकाल लेना और ऐसे ऊपर की तरफ खोलेंगे तो ये गत्ता निकलता है छोटा सा। इस फॉर्म को भी निकाल के फेंक देना है और जो हेड से भी ये निकाल देना है दोनों टैप को, क्योंकि अगर हेड से ऊपर नहीं निकालोगे ना तो ये फंसता है बार बार, बार बार फंसेगा, एरर देगा। तो इसलिए टैप को ज़रूर से ज़रूर निकाल देना है। ये अपना हमारा टैप निकल चुका है, इसको बंद किया। अब इसको ढक्कन को खोलेंगे, इसमें जो सिक्स कलर है ना, सारे के सारे इसमें कलर अपन डाल देंगे। ये रहा हमारा, ये क्या कहते हैं, ब्लैक कलर। एक एक करके सभी को डाल देना है। ये हमारा पीला कलर है, पीला कलर एक रहता है और ब्लैक कलर भी इसमें एक डलता है। बाकी जो नीला कलर है और ये लाल कलर है, इसमें डबल डबल सीसी आई है तो वो डलती है इसकी। ये अपना एक और लाल कलर वाली सीसी आ गई। ये आप इसको आप खुद से ही इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको ये लगता है कि भाई ये दूसरे में इंक चला जाएगा तो ये गड़बड़ छापेगा, नहीं, इसमें किसी और वो क्या कहते हैं, अगर ब्लैक वाली आप ब्लैक वाली कलर में लगाएंगे तो नहीं लगेगा। इसमें पूरा लॉक सिस्टम है। ये अपनी दोनों दोनों कलर अपने लगा दिए, लाल कलर ये भर चुके हैं। अब दोनों ये नीले रह गए हैं, इसको नीले के लगा देना है। और दोनों पास पास में नहीं लगेंगी, जैसे कि देखो मैं अभी ये लगा रहा हूँ, ये देखिए ये नहीं लगेगी, एक एक करके लगती है। नीला कलर एक लगेगा, लाल कलर एक लगेगा। तो ये भर जाएगी, फिर इसके बाद इसको लगा देंगे। ये खाली हो गई है, इसको भी अब लगा देंगे दूसरे नीले कलर को। अब ये हमारी इंक इसमें भर चुकी है,
चालीस पचास हज़ार रुपया आदमी फंसावे और भगने आवे।
इसको निकाल देते हैं। और इसको चारों ढक्कन को एक एक करके बंद कर देना आपको। अगर कोई सा भी खुला रहेगा ना कलर तो फिर वो वहाँ पर छोड़ सकता है इंस्टॉलेशन टाइम में। तो ये पावर केबल है अपनी, पावर केबल को भी लगा लेते हैं। ये पावर केबल का इसका आपका राइट साइड में स्विच रहता है, पीछे साइड में, और इसका लेफ्ट साइड में स्विच रहता है यूएसबी केबल का। तो यूएसबी केबल इस प्रिंटर में नहीं आती है, वो आपको अलग से लेनी पड़ेगी। अब कंपनी ने इसलिए बंद कर दिया क्योंकि ये मॉडल वाईफाई वाईफाई है, इसलिए इस प्रिंटर में देते ही नहीं है यूएसबी केबल। अगर यूएसबी से चलाना है तो आपको अलग से यूएसबी लेना पड़ेगा। आप चालू करते समय ऐसे ये बत्ती जलाएगा तो पाँच सेकंड के लिए इस बत्ती को, ए, बटन को दबाए रहना है।
ये कम से कम 20 मिनट तक ऐसे ही प्रिंटर आवाज़ करेगा और ये इंस्टॉलेशन इसकी चलती रहेगी। कम से कम 20 मिनट तो ये ले ही जाता है, तब तक आप ड्राइवर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये हमारा प्रिंटर इंस्टॉल हो चुका है। ये देखो बत्ती यहाँ से बंद हो गई है इसकी, जो बंद चालू बंद चालू हो रही थी रेड लाइट, वो बंद हो गई है। अब हेड भी अपना रुक चुका है, मशीनें सारी रुक गई हैं उसकी। अब यहाँ से अपन को पेपर ट्रे को ऊपर की तरफ खोल लेना है, थोड़ा पीछे की तरफ को करेंगे तो ये खुल जाएगी ट्रे, इस प्रकार से कुछ। ये अपनी यूएसबी केबल को आपको लगा देना है पीछे, ये कुछ इस प्रकार से आपको यूएसबी केबल भी लगा देनी है। और ये, ये जो देखिए अब ये रेडी हो गया ना, ये कुछ इस प्रकार से रेड लाइट पहले ब्लिंक कर रहा था, इसको अब ये नहीं कर रही है, पूरा की तरह इंस्टॉल हो गया। अब इसको अब मैंने प्रिंट दिया है, अब ये इसने प्रिंट ले लिया है। अब देखिए वो छाप रहा है। ये देखिए हमारा प्रिंट निकल आया है। ये रहा इसका टेस्ट पेज। अब हमारा प्रिंटर इंस्टॉल हो गया है। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.